शंकर कह रहे हैं इंस्टाग्राम को कैसे ग्रो करें। देखिए इंस्टाग्राम अस्त्र जो है हमारा, वो आप देखिए कई सारी ऐसी स्ट्रैटेजीज है जिनसे आप इंस्टाग्राम ग्रो तो कर सकते हैं, लेकिन मूल कैटेगरी, मूल जो है ना वो एक ही है। क्या आप लोगों को वैल्यू दे रहे हैं, क्या आप उनका कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, क्या आपका कंटेंट जो है वो इंटरेस्टिंग है। शंकर, अगर आपका कंटेंट इंटरेस्टिंग है तो ऑटोमेटिकली वो शेयर हो जाएगा, ऑटोमेटिकली लोग आपको फॉलो करना शुरू करेंगे और ऑटोमेटिकली आपका इन्फ्लुएंस जो है वो ग्रो होना शुरू हो जाएगा। तो पहला सवाल जो आपको ये पूछना चाहिए अपने आप से कि क्या आपका कंटेंट इंटरेस्टिंग है। ओके शंकर। पंकज सक्सेना कह रहे हैं कि सर हमारा फेसबुक का एड किसने देखा ये कैसे चेक करें। अ, जब हमारी एड कोई फेसबुक पर देखता है तो उसे हम इंप्रेशन कहते हैं। ओके, इंप्रेशन ध्यान रखना। इंप्रेशन की लिस्ट फेसबुक नहीं देता, मतलब किस किस ने आपकी एड देखी वो डेटा जो है वो फेसबुक नहीं देता। हाँ, अगर आप एक ऐसी एड रन कर रहे हैं जहाँ पर आप लीड जनरेट कर रहे हैं, कि जहाँ पर आप लोगों को कहते हैं कि क्लिक कीजिए और फॉर्म भरिए, नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी दीजिए, तो वो लीड आपको मिल सकती है, लेकिन सिर्फ रीच या सिर्फ इंप्रेशन का डेटा फेसबुक नहीं देता। ओके, स्वाति रेवाड़िया जी कह रही हैं कि सोशल मीडिया से फ्री लीड्स कैसे लाएँ। ओके, अगर आप सोशल मीडिया पे फ्री लीड्स लाना चाहती हैं, ये आपका सवाल है, तो इसका जवाब एक ही है, लोगों को कंटेंट देना शुरू कीजिए, लोगों को वैल्यू और नॉलेज देना शुरू कीजिए, ऑटोमेटिकली आपके लीड्स आ जाएँगे। ललित वाकचौरे कह रहे हैं सर Facebook Marketing का सवाल है। ललित जी आप अपना माइक अनम्यूट करके बात कर सकते हैं मुझसे।
हेलो।
ललित जी नमस्ते।
हाँ सर, मैंने आपसे बात की थी कि अगर मुझे Facebook Marketing करनी है, मेरा कस्टमर है उसका पेज अगर मुझे बनाना हो तो मेरे अकाउंट से बनाना अ, ज़्यादा बेटर है या अ, उनका एक्स उनके फेसबुक अकाउंट से पेज बना के अ, करना चाहिए।
देखिए ललित जी, इसका वन लाइन आंसर ये है कि पेज जो है ना ये एसेट होता है, प्रॉपर्टी होती है। और अगर आपका कस्टमर, मतलब आपका कोई कस्टमर है और उसका पेज है, तो एथिकली मतलब ईमानदारी से ये पेज उसका होना चाहिए।
यस।
अ, अगर आपका क्लाइंट है, उनका पेज है, तो एथिकली पेज उनका होना चाहिए, काम आप कीजिए।
ठीक है, ये Ethical बात होगी।
ओके।
अब आपको कैसे करना है ये आपके ऊपर है, मतलब मैं उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन अगर पेज उनका है और आप काम करना चाहते हैं तो all they have to do is उनके बिजनेस सेटिंग्स में जाके उन्होंने आपको एज अ पार्टनर ऐड करना होता है।
ओके।
देखिए स्टेप बाय स्टेप कीजिए, पहले क्लाइंट का पेज बनाइए, उनका बिजनेस मैनेजर बनाइए, उनका एड अकाउंट बनाइए, उसके बाद उनके बिजनेस में जाकर आप अपने आप को ऐड कीजिए, अपने आप को एसेट्स दीजिए, अपने आप को एड अकाउंट्स दीजिए, फिर आप ऑपरेट कर पाएंगे।
अभी आ रहा है क्या सर आवाज? Yes yes sir, yes sir. Okay okay. Right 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 right. और सर मैंने एक्चुअली, हाँ हाँ, ओके सर, ओके सर, नहीं इतने तक तो समझ में आया।
दिक्कत आती है तो फिर मैं आपको सपोर्ट कर दूंगा, ठीक है।
एक्चुअली इसका चार्जेस कैसा, अगर अभी एक एड उनका लगाने के लिए मिनिमम फाइव थाउजेंड वहाँ पे पहले अकाउंट पे होना चाहिए, बराबर ना?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं,
ऐसा नहीं है क्योंकि आपके वो कोर्स, नहीं नहीं, लेकिन वो मिनिमम पाँच हजार पहले अ, ये चाहिए होता है ना ऐड के लिए?
फाइव हंड्रेड से भी चालू कर सकते। अ, मुझे नहीं लगता अभी ऐसा कुछ है, मतलब वो फेसबुक बार बार चेंज करता रहता है।
क्योंकि आपकी अ,
अभी I think आप दो हजार से भी चालू कर सकते हैं,
क्योंकि मैंने दो हजार डाल के भी देखा था, वो एक्सेप्ट नहीं करा था, वहाँ पे नोटिफिकेशन आया था कि मिनिमम फाइव थाउजेंड।
हो सकता है फिर आपको फाइव थाउजेंड देना। देखिए बहुत सारे लोगों के लिए फेसबुक अलग अलग करता है, जैसे मेरे लिए, क्योंकि अब मैंने बहुत ज्यादा बिजनेस कर लिया है फेसबुक के साथ, तो अब मुझे प्रीपे भी नहीं करना पड़ता।
अच्छा।
मतलब अब मेरे पास ऑप्शन है कि वो महीने में एक ही बार मुझे बिल करेंगे, तो वो आहिस्ते आहिस्ते डेवलप होता है और हर किसी के लिए अलग होता है।
ओके
तो don't get into that. अगर वो लिख कर आ रहा है कि पांच हजार आपको देना है तो वो आपके लिए है।
ओके ओके सर। और एक लास्ट, मतलब एक कि अ, अगर अभी ये अकाउंट का यहाँ पे पाँच हजार मान लो वो कट गया, और उसके बाद मतलब अभी ये किया नहीं इसलिए पूछ रहा हूँ कि मतलब चार्ज का वो हम अपने ऊपर रहता है या क्या- कैसे रहता है, मतलब इससे ब्रांड अवेयरनेस।
पूछिए पूछिए। हम्म, मतलब आप अपने फ्रेंड से कितने चार्जेस लोगे ऐसे?
हाँ जी हाँ जी, मतलब वो ब्रांड किस किसके ऊपर डिपेंड रहता है इससे कुछ।
देखिए सिंपल बात बताता हूं, एक एड बनाने के लिए बहुत सारी चीजें समझनी जरूरी होती है। सबसे पहला उसका बिजनेस आपको समझना पड़ता है।
जी।
एड करने का मकसद क्या है, लीड जनरेट करना है, ट्रैफिक है, ब्रांड अवेयरनेस है, वो आपको समझना होगा, राइट।
जी।
वो कितना पैसा खर्च करना चाहता है ये आपको उनसे पूछना पड़ेगा। उसके बाद एड का जो क्रिएटिव है, यानी एड की वीडियो या एड का जो इमेज है, वो कौन बनाएगा, समझ रहे हैं?
ओके।
ललित,
जी। जी सर।
अब एक एग्जाम्पल है कि मेरे पास ऑलरेडी वीडियो है, मेरे पास ऑलरेडी इमेज भी है, आप सिर्फ उसे कॉन्फ़िगर करके दे दो।
राइट सर, समझ रहा हूँ।
अगर इतना सिंपल काम है तो 500 से 1000 रुपीस पर एड आप चार्ज कर सकते हो।
अच्छा।
लेकिन अब मेरे पास वीडियो भी नहीं है, इमेज भी नहीं है, मेरे पास कुछ नहीं है, और मैं ललित से कह रहा हूं कि यार मेरे को ऐड करके दो, तो आप मिनिमम टू टू थ्री thousand rupees charge करोगे, क्योंकि आपको क्रिएटिव बनाना पड़ेगा, वीडियो या इमेज, और एक नहीं दो तीन बनाने पड़ेंगे, अप्रूवल लेना पड़ेगा उससे, उसमें कॉपीराइटिंग करना पड़ेगा, उसमें क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, ये सब आपको काम करना पड़ेगा ना उस पर।
अच्छा।
तो मिनिमम दो से तीन हजार रुपया आप लोगे ऐड बनाने का।
Right.
ओके, अब अगर मानकर चलो सामने वाला कहता है कि मुझे महीने का पचास हजार रुपया खर्च करना है एड पे,
Yes sir, yes. ओके.
तो आप उसको कह सकते हो कि भैया मैं आपसे टेन परसेंट चार्जेस लूंगा,
अच्छा।
क्योंकि जो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज खर्च कर रहा है उसका टेन परसेंट होता है फाइव थाउजेंड रुपीज।
राइट।
फिर उसमें आप इमेजेस वीडियोस वगैरह बना के उसको दे सकते हैं। तो इट डिपेंड्स कि आपकी मेहनत कितनी है, क्योंकि कई बार लोग क्या करते हैं, कहते हैं यार हमें ऐड लगानी है, हमें हजार रुपया खर्च करना है।
राइट।
<coughs> अगर इतना छोटा सामने वाले का बजट है तो मैं कहूंगा करो ही मत, उसे कहो तू खुद कर ले,
हम्म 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 हम्म। जी।
क्योंकि इतनी मेहनत करने के बाद मिलेगा कुछ नहीं। हाँ, आप अनुभव के लिए करना चाहते हैं तो बात अलग है, लेकिन अदरवाइज प्रोफेशनली कोई इतने कम पैसे में नहीं करेगा।
बिल्कुल सर.
ठीक है Lalit,
Yes sir, yes sir, thank you so much.
Okay Lalit, welcome. तो चलिए गाइस, तब तक के लिए साइन ऑफ कर रहा हूं। मैं हूं sandeep bhansali, digital azadi का रचयिता। निकल पड़ा हूं एक मिशन पर, हेल्प करना चाहता हूं कम से कम दस लाख लोगों को। चाहता हूं कि ये सब मुझसे digital marketing सीखें, इंप्लीमेंट करें और अपने लिए पैसे कमाने के नए रिसोर्सेस क्रिएट करें। फिर मिलूंगा अगले गुरुवार रात को नौ बजे। तब तक जय हिंद।